Good morning students. How are you all? Hope you all are fine and safe at your home. Students, after a long time we are back again with our studies. अभी कल मैंने आपको uh, कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स भेजे थे regarding a chapter 13 of EVS that is Reaching Places. Reaching Places. बेटा इस चैप्टर को पढ़ने से पहले मैं आप सबसे कुछ क्वेश्चंस पूछती हूँ, आप लोग उनके बारे में सोचिएगा। स्टूडेंट्स, हम लोग घर से कहीं भी जाते हैं, anywhere, temple, school, any relatives house, market, हम किसी ना किसी तरीके से ही तो जाते हैं। मे बी हम पैदल जाते हैं, मे बी हम पापा की स्कूटर से जाते हैं, बाइक से जाते हैं, अदरवाइज़ कार से जाते हैं। Sometimes we use public transport like bus, train, aeroplanes से भी जाते हैं। जब हम बहुत दूर कोई जगह जाते हैं तो एरोप्लेन्स का भी यूज़ करते हैं, है ना। That means अगर हमें कहीं जाना है, we have to use any conveyance, है ना। तो उस कन्वेंस के थ्रू जब हम कहीं पहुंचते हैं तो उस जगह को पहुंचने को कहते हैं रीचिंग, है ना। किसी जगह पर पहुंचना, रीचिंग, पहुंचना, है ना। प्लेसेस जगह पर, अलग-अलग जगहों पर, जगहों पर जाना, है ना। तो today we will learn in chapter 13 of EVS about how we can reach at any place, है ना। हम इस Chapter 13 EVS के में यही पढ़ेंगे कि हम एक जगह से दूसरी जगह कैसे जा सकते हैं। ओल्डन टाइम्स में, पुराने टाइम में जो हमारे फोर फादर्स हुए हैं या हमारे जो पुराने लोग थे, वो कैसे एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। अगर उन्हें नदी पार करनी होती थी, अगर उनको किसी रिवर से एक साइड से दूसरी साइड जाना होता था तो वो कैसे जाते थे। उस टाइम तो शिप्स नहीं थी ना बोट्स थी, फिर वो क्या यूज़ करते थे। ये सब कुछ आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। Okay students, let's start this chapter. Okay, आप मेरे साथ रीड करेंगे और हम इस चैप्टर को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। We all need to travel. हमें सबको कहीं ना कहीं ट्रैवल करना पड़ता है। ट्रैवल का मतलब ज़रूरी नहीं है from one city to another city ही हो।
Any place from one place to another, है ना बेटा। ट्रैवल का मतलब ये, ये ज़रूरी नहीं है कि आप एक सिटी से दूसरी सिटी जा रहे हैं तो ही आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं। हम घर से स्कूल आ रहे हैं तो हमने फ्यू मिनट्स की ट्रैवलिंग करी, पर हम गए ना, एक जगह से दूसरी जगह गए, है ना। तो जाना, कहीं पर भी एक जगह से दूसरी जगह जाने को हम ट्रैवल कहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो हम सब लोग ट्रैवल करते हैं थोड़ा थोड़ा। अभी माना it's corona time, तो हम कोरोना की वजह से ज़्यादा कहीं नहीं जा पा रहे हैं। स्टिल कभी मार्केट जाना पड़ जाता है मम्मी लोगों को, मंदिर जाते हैं या कोई और जगह, कोई ज़रूरी जगह पर किसी डॉक्टर के पास, तो वो सब कुछ हम करते ही हैं ना। और नॉर्मल टाइम्स में तो हम करते ही हैं, मार्केट, अच्छी अच्छी टूरिस्ट प्लेसेस पे जाना, पार्क के पार्क में जाना, है ना, टेम्पल्स में जाना, स्कूल आते हैं आप लोग, तो ये सब कुछ, तो वो हम लोग कैसे करें, है ना। We go to different places like school, market और park. We also visit our friends and relatives. हम अपने फ्रेंड्स के घर भी जाते हैं, रिलेटिव्स यानी कि रिश्तेदारों के घर भी जाते हैं। We use different means of transport. Means of transport का मतलब क्या होता है बेटा? यातायात का तरीका। यातायात यानी कि जाना कहीं, ट्रांसपोर्ट यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाना, यातायात के तरीके, है ना, जिनको अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो हम कोई ना कोई तरीके से ही किसी के घर, मंदिर, मार्केट, कहीं पर भी जाते हैं तो किसी ना किसी तरीके से ही जाते हैं। For going from one place to another, है ना। जैसे कि अगर आप स्कूल आते हैं तो आपका मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट या तो पापा की बाइक या आपकी बाइसिकल, अदरवाइज़ स्कूल वैन होता है, है ना। अगर आप किसी रिलेटिव के घर जा रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली हम लोग हमारे घर की जो भी व्हीकल होता है, maybe a car, maybe a bike और स्कूटर, उससे जाते हैं, है ना। जब हम one city to another city की बात करते हैं, जैसे आप Jaipur से मान लीजिए अजमेर जा रहे हैं तो you can go by bus और ट्रेन। जब आप Jaipur से दिल्ली जा रहे हैं तो you can go by bus, train और एरोप्लेन। That means हम अकॉर्डिंग टू the place अलग-अलग तरीके से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। ओके बेटा, नाउ इन यहाँ पर एक छोटी सी आपको एक्टिविटी दी गई है। Interview four friends of yours from the neighbourhood and find out the means of transport they use to go to school. आपके आसपास कोई भी अगर कोई फोर फ्रेंड्स जिनसे आप ईजिली मिल सकते हैं, not in corona time आपको किसी के घर तो नहीं जाना है, बट फिर भी अगर उनसे आपकी मुलाकात हो जाती है तो यहाँ उनका नाम और वो स्कूल कैसे जाते हैं वो लिखना है। Okay, that you can do by yourself. Okay, आप खुद करने की इसको कोशिश करेंगे। अगर आगे हम देखते हैं, in olden times there were no means of transport. पहले कोई भी साधन नहीं थे लोगों के पास कहीं जाने के लिए। The only way to get around was to walk. कहीं पर भी जाने के लिए वो लोग सिर्फ पैदल चल के जा सकते थे। There were no roads. जैसी आजकल रोड्स हो गई हैं वैसी रोड्स भी पहले नहीं थी, वैसी रोड्स भी पहले नहीं हुआ करती थी, है ना बेटा। आजकल हमारी रोड सीमेंटेड या कंक्रीट की या फिर डांबर की बनी होती हैं, बट ओल्डन टाइम्स में ऐसी प्रॉपर रोड्स नहीं होती थी। ठीक है बेटा। There were no roads, there were only tracks. अब यहाँ पे ट्रैक्स मतलब रेलवे ट्रैक्स से नहीं है, यहाँ पर मतलब है पगडंडियों से, है ना। पगडंडी क्या होती है बेटा? पगडंडी अगर आप लोगों के कोई, अगर अभी भी हम लोग विलेजेस में बहुत ईजिली देख सकते हैं, इस तरह का कुछ मतलब ऐसी रोड्स बनी होती हैं जो कच्ची रोड्स होती हैं, पक्की रोड्स नहीं होती, सिर्फ आदमियों के चलने चलने से ये ऐसा रास्ता तैयार हो जाता है। ये देखिए इस तरह का, इसको ये कोई सीधा सीधा रास्ता नहीं होता, टेढ़ा आड़ा। देखिए जैसे ये है, सीधा सीधा रास्ता नहीं है, ये कैसा रास्ता है बेटा? ये टेढ़ा आड़ा रास्ता है, है ना। देखिए जैसे ये जंगल से जा रहा है, तो जो ये अभी भी हमें गाँवों में, छोटे शहरों में, खेतों के पास ऐसे रास्ते देखने को मिल जाते हैं स्टिल, बट ओल्डन टाइम्स में यानी कि पुराने टाइम में इसी तरह के ट्रैक्स हुआ करते थे। और हुआ क्या करते थे, वो यूजली बन जाते थे, है ना। लोग बार बार उस जगह से जाते, ये कोई, कोई बनाता नहीं है। जैसे रोड्स तो हम बनाते हैं बट ट्रैक्स को कोई बनाता नहीं है। वो तो एक सीधा सा बात होती है कि यहाँ से बार बार लोग जाते आते जाते आते वो रास्ता ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाता है। People used logs और rafts to cross water bodies like rivers, ponds, seas etcetera. और पहले के लोग अगर उन्हें नदी पार करनी होती थी तो क्या करते थे, लॉग्स। लॉग्स क्या होते हैं, इस तरह के लकड़ी के गुट बड़े बड़े पीसेस होते हैं, या तो वो, या इस तरह के रैफ्ट्स बना के, रैफ्ट मतलब प्लेन बोट, है ना। हमारी एक नॉर्मल बोट ऐसी होती है, है ना, ऐसी शिप होती है, पर ऐसी शिप ना होकर, बोट ना होकर ऐसे प्लेन रैफ्ट्स होते थे, बहुत सारी लकड़ियों को एक साथ बांधकर, और इस तरह से देख रहे हैं आप जैसे ये एंसेस्टर्स हैं, ये इस तरह से वो लोग अपना रास्ता एक जगह से दूसरी जगह, अगर उन्हें वाटर में से जाना होता था तो वो ऐसे जाते थे। आगे देखते हैं, then Man invented the wheel. Now wheel is used in almost all means of transport. फिर धीरे धीरे आदमी ने व्हील बनाया। अब व्हील कैसे बनाया? पहले ऐसे लॉग्स होते थे, फिर उनको काट के इतना मोटा, फिर पतला पतला करते करते इस तरह से व्हील बने। अब हम बात करते हैं means of transport, some means of transport. Mainly there are three means of transport बेटा, ठीक है। First one is land, second one is water and third one is air. Okay, ये थ्री तरह के ट्रांसपोर्ट होते हैं। ओके बेटा, सबसे पहले बात करते हैं हम लैंड ट्रांसपोर्ट की। लैंड ट्रांसपोर्ट यानी कि सीधा, जैसे हमें समझ में आ रहा है, लैंड यानी कि ज़मीन, तो ज़मीन पर चलने वाले ट्रांसपोर्ट। अब ये भी दो तरह के होते हैं, रोडवेज एंड रेलवेज। रोडवेज वो ट्रांसपोर्ट जो रोड पे चलते हैं, रेलवेज वो जो इस तरह से ट्रैक्स पर चलते हैं। ओके, तो पहले roadways, these vehicles run on roads. Roads पे कौन कौन से व्हीकल चलते हैं? Scooter, car, bus, bicycle, bullock cart, rickshaw, है ना। एंड रेलवेज, रेलवेज जो रेल ट्रैक्स पे इस तरह की जो हमारी पटरियाँ होती हैं उन पे जो चलते हैं उनको हम ट्रैक्स पे कौन से कौन से चीज़ें चलती हैं, these type of metro trains, trains, है ना, इनको रेलवेज कहते हैं। Okay, next one is waterways. Waterways हमें समझ में आ रहा है सीधा सीधा पानी में तैरने वाले। They float on lakes, rivers and seas. अब वाटर वेज में सबसे बड़ी होती है ship, then boat, then steamer, है ना। इसके अलावा हमारी इंडियन नेवी या और भी जो आर्मीज़ होती हैं वो यूज़ करती हैं सबमरीन्स, जो आधी पा, जो पानी के अंदर भी चल सकती हैं। इस तरह की वाटर बॉडी बॉडीज़ होती हैं, वाटर वेज होते हैं जिनसे हम पानी में एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। Then Airways, Airways यानी कि जो हवा में चलते हैं, है ना, they fly in the air. क्या क्या है? हॉट एयर बैलून, ये बैलून होता है, इसमें गर्म हवा, है ना, यानी कि हॉट एयर भरी जाती है, उससे ये आसमान में उड़ता है। ग्लाइडर, हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन, इनसे हम फैमिलियर ही हैं, है ना। तो थ्री वेज हो गए। फर्स्ट जो लैंड पर चलने वाले हैं, सेकंड जो वाटर में चलने वाले हैं, एंड थर्ड जो हवाओं में उड़ने वाले हैं। Okay, there are some Means of transport that move very fast and some move very slow. अब बेटा कई तरह के ट्रांसपोर्ट्स होते हैं, कुछ बहुत तेज़ चलते हैं, कुछ बहुत स्लो चलते हैं। इन पिक्चर्स को हम देखते हैं। Look at the pictures and draw circle around the means of transport that move fast and a square around the means of transport that move slowly. अब हमको क्या करना है, इन ट्रांसपोर्ट्स को देख के ये पता करना है कौन से ट्रांसपोर्ट तेज़ चलते हैं, कौन से स्लो। कार बहुत तेज़ चलती है, बस तेज़ चलती है, ट्रन, ट्रेन तेज़ चलती है, बुलक कार्ट स्लो चलती है, तो इसको स्क्वायर कर देते हैं। एरोप्लेन तो बहुत तेज़ चलता है, हेलीकॉप्टर भी बहुत तेज़ चलता है, ट्रैक्टर भी बहुत तेज़ चलता है। मोटरसाइकिल तेज़ भी चलती है, स्लो भी चलती है, बट अगर इन सबसे कंपेयर किया जाए तो स्लो चलती है। रिक्शा, रिक्शा भी बहुत स्लो चलता है, ठीक है। अब बेटा ये देखिए, अब हमको बताना है जो हर व्हीकल होता है उसमें कोई ना कोई फ्यूल डलता है, है ना। जो मैन पावर या एनिमल पावर से चलने के अलावा जो भी व्हीकल्स होते हैं उनमें क्या डलता है, फ्यूल डलता है। जैसे ट्रेन में डीजल, एरोप्लेन का अलग से पेट्रोलियम वेस्ट फ्यूल होता है, ट्रैक्टर में डीजल, मोटरसाइकिल में पेट्रोल। इस तरह से आप और भी अपने मम्मी पापा से पूछ सकते हो कि बाइसिकल में क्या होता है, बाइसिकल में हमारी मेहनत लगती है, रिक्शा में हमारी मेहनत लगती है, बुलक कार्ट में बुल्स की मेहनत लगती है, है ना। और भी कोई व्हीकल अगर आपके घर में कार है तो आप पूछ सकते हो कार किसकी है, पेट्रोल है, डीजल है, गैस है, है ना। We can choose to travel by any means of transport, but if we have to go over a very short distance we should walk. अब बेटा माना कि हमारे पास बहुत सारे ट्रांसपोर्ट मटेरियल्स हैं जिनसे हम इधर से उधर जा सकते हैं, then also अगर हमें कोई आसपास की कोई जगह जाना है तो हमें क्या करना चाहिए, हमको पैदल ही चलना चाहिए, because walking is a very good exercise, plus that walking, uh, makes us healthy, है ना, फ्यूल भी बचाती है। Exercise is good for us and we should not waste fuel. Exercise भी होगी और हमारा फ्यूल भी बचेगा, क्योंकि ये जो फ्यूल इन चीज़ों में यूज़ होते हैं बेटा, ये बहुत कीमती हैं, ये इतने ईज़िली नहीं बनते, इनको हज़ारों करोड़ों साल बन लगते हैं तब जाके फ्यूल तैयार होता है। ठीक है बेटा, here your chapter is finish, tomorrow we will do its exercise. Okay, आपका ये चैप्टर यहाँ फिनिश होता है, कल हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Okay, till then bye bye, take care.